एक साल पहले हमने कन्या कुमारी से कश्मीर तक भारत जोड़ों यात्रा की थी चार हजार किलोमिटर हम चले हजारों लोग लाकों लोग एक साथ मिलकर भारत जोड़ने के लिए समुंदर से हिमालय की बरफ तक चले कि भाया बुलने दीजे कि आप नारे बाद में देश में बीजेपी और रसस नफरत और हिंसा पहला रही है एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाती है एक जात को दूसरी जात से लड़ाती है और हिंसा देश में फैलाती है चार हजार किलोमीटर में मैंने हजारों युवाओं से किसानों से छोटे वियापारियों से बात की साथ घंटे हम चलते थे पंद्रा मिनट शाम को ऐसा भाशन होता था और लोगों ने मुझे सिर्फ दो तीन बात बोली सबसे पहले हर प्रदेश में बेरोजगारी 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 जहां भी आप देखो बेरोजगारी दिखेगी युवाओं से बात करो कहते राहूल जी पांच-छे लाक रुपए दस लाक रुपए हमने प्राइवेट युनिवर्सिटी और कॉलेज़िस को दिया है हमने सोचा था मैं यह जंदा ताई है हमने सोचा था कि यह जो हमने पांच-छे लाक रुपए प्राइवेट कॉलेजर युनिवर्सिटी में डाला इससे हमें डिगरी मिलेگी और डिगरी से हमें रोजगार मिलेगा हमने रोजगार पाने के लिए यह शिक्षा ली है यह कॉलेज की डिगरी, मेडिकल डिगरी, लीकल डिगरी, यह हमने ऐसे नहीं ली, हमने यह रोजगार पाने के लिए ली है और पांच, शे लाग, दस लाग खश करने के बाद हमें पता लगता है कि प्राइवेट कॉलेज और यूनिवर्सिटी वालों ने हमारा पैसा ले लिया एक कागज हमें पकड़ा दिया और हिंदुस्तान में उस कागज का कोई मतलब नहीं है क्योंकि उस कागज से हमें रोजगार तो नहीं मिलता दूसरों में कहा राहुल जी हम पढ़ते हैं और फिर एक्जैम के दिन एक्जैम के दिन पेपर लीग हो जाते हैं और युवाओं के मॉबाइल फोन पे मॉबाइल फोन पे हमें दिखते हैं मॉबाइल पे हमें दिखते हैं मतलब हमने 6-7 लाग रुपे डाले हमने मेहनत की और किसी चौर ने पेपर चुरा के सेंट परसेंट मार्क ले लिए अब जब यह मेरे पास आते थे नहीं सुनो सुनो डिस्कर्ब मत करो जब भी मेरे पास यह आते थे युवा आते थे कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर हर प्रदेश में मैं उनसे पूछता था भईया एक बात बताओ पूछना नहीं चाहिए मगर मैं पूछता था भईया मुझे बात बताओ तुमारी जात क्या है और 90% लोग कोई मुझे कह में पिछणा हूँ कोई मुझे कह में धलेत हूँ कोई में कुछ कह में आदिवासी हूँ और जब जनरल कास वाला मेरे पास आता था मैं पूछता था भईया तुमारे माता पिता अमीर है या गरीब वो कहता था गरीब है तो फिर मैंने पता लगाया मैंने कहा यहां पे यात्रा में मुझे पिछडे लोग दलेत लोग आदिवासी गरीब जनरल कास के लोग मिल रहे है मैंने पता लगाया कि भाईया ये देश में हैं कितने ये देश में 10 परसेंट 20 परसेंट 30 परसेंट 40 परसेंट 50 परसेंट ये हैं कितने सड़क पत मुझे यही दिख रहे हैं और कोई दिखी नहीं रहा पता लगाया सरकार कहती है हमें नहीं मालूँ मैंने का आपो कैसे नहीं मालू सरकार कहती हमें नहीं मालू मैंने पूछा पिछड़े कितने हैं हिंदुस्तान में हमें नहीं मालू दलित कितने हैं हिंदुस्तान में हमें नहीं मालू आदिवासी कितने हैं हमें नहीं मालू जेनरल कास के गरीब कितने हैं हमें नहीं मालूँ मैं आपसे पूछने चाहता हूँ देश में पिछड़े वर्ग के लोग कितने हैं बताओ बताओ कितने हैं 50% आपका नाम क्या है पूरा नाम गोविन सिंग जाटव जी पिछड़ी जाट के 50% आपने कहा ठीक है दलत कितने 15% आदिवासी कितने 8% 50, 15 और 8 कितने हुआ 73% 73% अबादी 70% अबादी दलत आदिवासी पिछड़े बैया शान्त हो जाएं अब यहां मैं भीड में पूछना चाहता हूँ यहां पे पिछड़े लोग कितने हाथ उठा कि दिखाओ यह देवा 50% दलत कितने हाथ उठा कि दिखाओ आदिवासी यहां कम है ठीक है अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ यहां पे मुझे भीड में पिछड़े और दलत तकरीबन 50-70% दिख रहे हैं ठीक है अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ इंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों में मैंने मालिकों की लिस्ट निकाली है 200 सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट में दलित आदिवासी पिछड़े कितने कितने 60% नहीं है मालिकों में मैंने लिस्ट निकाली है 200 कंपनियों के मालिक में ना एक दलित ना आदिवासी ना पिछड़ा फिर मैंने क्या किया फिर मैंने कहा फिर मैंने कहा ठीक है भईया ये देश के दलित है आदिवासी है पिछड़े है ये मालिक नहीं बनना चाते तो मैंने पता लगाया मैनेजमेंट में कितने लोग हैं सीनियर मैनेजमेंट में धले दादिवाजी पिछड़े 70% के कितने बोलो बोलो जीरो एक नहीं है तो जब आप प्राइवेट हस्पताल में जाते हो यहां पे किसी का पैर तुटा तुटा जब आप प्राइवेट हस्पताल में गए आपने पैसा दिया आपने प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाई की जब आपने private college university में आपने पैसा दिया आपने किसको दिया आपने ना दलिट को दिया ना आदिवासी को दिया ना पिचरे को दिया और ना अपने जेनरल कास के गरीब व्यक्ति को दिया मतलब आपके जेव में से पैसा निकल रहा है और 2-3% लोगों के जेव में जा रहा है उन 2-3% में ना गरीब जनरल कास्ट का कोई है ना आदिवासी है, ना दलित है, ना पिछड़ा है अब सुनिए, अब आप को होगे मुझे, देखो हम दलित है, हम आदिवासी है, हम पिछड़े है आप हमारे लिए सपना देख रहे हो आप चाहते हो कि कॉर्परेट हिंदुस्तान में हम भी जाए मगर हमें इस सपने को देखने का दम नहीं है आप कह सकते हो, कि हमने हार मान ली राहुल गांदी ये सपना देख रहा है मगर हम में वो शम्ता नहीं है हम में वो दम नहीं है हम में वो कॉन्फिडेंस नहीं है कि हम हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों के मालिक बने आप कह सकते हो मैं मानूंगा नहीं, मगर आप कह सकते हो तो फिर चलो, आप कंपनियों में नहीं हो, तो फिर मुझे बताओ, मीडिया में आपके कितने लोग, मीडिया में आपके कितने लोग, अब देखो, मैडम आपका नाम क्या है, पुरा नाम, नीती तनेजा जी है, मीडिया की है, ठीक है, ये न्यूज तक कंपनिय है, आपका नाम क्या है, पुरा नाम क्या है, रक्षा जी, अभी वहाँ आउंगा, अब देखिए, यहाँ पे, माइक, सेलफोन पकड़ी, रक्षा यादव है, दीशा यादव, और ये दीशा यादव जो है, ये हिंदुस्तान की, सबसे बड़ी मीडिया कंपनी की मालिक, कभी नहीं बन सकती है, क्योंकि इसके नाम के पीछे यादव शबद है, ये नहीं बन सकती है, ये कितना भी पसीना दे दे अपना, कितना भी खून दे दे अपना, ये पिछले बरकी है ये हिंदुस्तान की मीडिया कंपनी की मालिक नहीं बन सकती है ऐसे ही ये लड़की ये दिन बार कैमरा लिए घुमेगी 24 गंटा कैमरा लिए घुमेगी मगर जो इसके मालिक इसे कहेंगे वो इसको दिखाना पड़ेगा जो ये दिखाना चाहती है वो नहीं दिखाय जाएगा क्यों? क्योंकि ये पिछले बरकी है मीडिया में आपका कोई मालिक नहीं सीनियर मैनेजमेंट में बड़े पत्रकारों में आपका एक आदमी नहीं अब मैं कहता हूँ ठीक है पिछले लोग के दले दादिवासी लोग मीडिया में भी नहीं जाना चाहते चलो मीडिया चोड़ो प्राइवेट हस्पताल चोड़ो प्राइवेट यूनिवरसिटी कॉलेज चोड़ो मुझे हाई कोट का बता दो हाई कोट में गले तादिवासी पिछड़े कितने हैं बताओ, चुप हो गए, दम नहीं है आप में, आप सो हुए हो, 650 हाई कोट के जाज है, 73% आप लोगों की अबादी है, 100 जाज 73% के पास, और वो भी छोटे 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 छोटे, चलो आप मुझे कहोगे, हिंदुस्तान में 73% को, ना कॉपरेट हिंदुस्तान में जगे चाहिए, ना मीडिया में जगे चाहिए, ना कोट्स में जगे चाहिए, तो फिर मैं आप से कहता हूँ, ठीक है बताओ, हिंदुस्तान के ब्यूरोक्रेट्स में आपके कितने लोग, 90 लोग हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं यह नरेंद्र मोधी को वहां पर बैठा रखा है यह हिंदुस्तान नहीं चलाता नरेंद्र मोधी के पास 90 लोग बैठे हैं समझें बजट बढ़ता है तो यह 90 लोग डिसाइड करते हैं कहां पैसा जाएगा आपके प्रधान मंत्री को इन चीजों के बारे में समझ नहीं है उनको नहीं मालूम कि बजट कैसे बनता है पैसा कहां कैसे जाता है उनको बाशन देना जानते हैं वो बाशन देना जानते हैं वो नफरत फेलाना जानते हैं बाशन देना चाहते हैं इसलिए उनको वाँ बठा आया किसने अदानी ने अंभानी ने इन लोगों ने ठीक है अब सुनिए लगों में से आपके बजेट का एक एक रुपिया एक एक रुपिया ये नब्बे लोग बाटते हैं डिपेंस में कितना जाएगा अगनी ओर योजना होगी या नहीं होगी नहीं नहीं भाईया बोलो जितना बोलना है आपको नहीं होगी कुछ फरक नहीं पड़ता कुछ फरक नहीं पड़ता आप में कुछ दम नहीं है आप में कुछ दम नहीं है बोलो जितना बोलना है कुछ नहीं होगा अरे भाई सुन लो समझ लो समझ लो समझ लो आपके दिमाग में बात बैठ नहीं रही है आप जितना चिलाना चाहते हो चिलालो जितना आप कहना चाहते हो अगनीवीर नहीं होगा चिलालो कुछ फरक नहीं पढ़ने वाला आप में धम नहीं है आप में धम नहीं है अगनीवीर होगा अगनीवीर होगा क्यों क्योंकि आदानी चाहता है इसलिए अगनीवीर होगा मोधी चाहता है इसलिए अगनीवीर होगा कैसे वो क्या धम नहीं है आप में कैसे नहीं होने देगा हो रहा है मैं आप चिलाते हो और कुछ नहीं करते ही दम नहीं है आप में 73% में धम नहीं है सुलारक मैं बताऊंगा आपको रास्ता मैं रास्ता बताऊंगा मगर धम नहीं है तुम लोगों में मैं खुल के तुम्हारे सामने बोल रहा हूँ तुम लोग सो गए हो 75% हिंदुस्तान का जो बबर शेर है जो इस देश को चलाता है जो इस देश को अगे ले जाता है वो सो गया एक डर गया है ये देश की सचाई है आप कहो जितना कहना है अगनी वीर नहीं होगा अगनी वीर नहीं होगा 33% में दम नहीं है होगा कैसे नहीं होगा अदानी ने डिसाइड किया होगा होगा नरेंद्र मोदी ने डिसाइड किया होगा होगा 90 ब्यूरोक्राइस ने डिसाइड किया है होगा दम नहीं तुम में अब सुनो अब सुनो नब्बे लोगों में से आर्मी में कितना पैसा जाता है वो डिसाइड करते हैं स्वास में कितना जाएगा वो डिसाइड करते हैं किसान बिल वो डिसाइड करते हैं नबे में से आपका कितना नबे में से दलेत आदिवासी पिचलों की कितनी भागिदारी मुझे बताओ नबे में से तीन OBC तीन दलेत एक आदिवासी नबे में से साथ आपके और सुनो पता कहां बैठे बड़ी-बड़ी ministry में नहीं बैटे defense ministry में नहीं बैटे finance ministry में नहीं बैटे कहां बैटे हैं छोटे से कमरें में बैटे हैं फीछे और उनको कहा जाता हो ए तुम लोग चुप हो जाओ जादा भकवास मत करो नई तो तुमारा ACR उड़ा दिया जाएगा ACR समझते हो नहीं समझते Annual Confidential Report जिससे पिछड़े ब्यूरोक्राट्स की दलिट ब्यूरोक्राट्स की आदिवासी ब्यूरोक्राट्स की रोज हत्या होती है ACR, नाम समझ लो समझे, चुपो गए समझे अब सुनो, 90 में से आपके 3 आपकी अबादी 73% 73% 90 में से तीन आपके आप जानते हो 100 रुपे में से अगर हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपे खच करती है आप जानते हो आपकी किति भागीदारी है से 73% जानते हो 100 में से 73% की भागीदारी 6 रुपए 10 पैसे 100 रुपए का नोट दो मुझे 100 रुपए का नोट दो मुझे मैं ठीक सा समझाओंगा आज आपको तो समझोगे 100 रुपए का नोट दो यह रा 100 रुपए का अब 6 पैसे की कोई चीज दो मुझे 6 रुपए की चीज दो मुझे कोई छे रुपए छे रुपए निकालो जेब से ये लो ये देओ छे रुपए ये लो ये लो ये लो ये ये देगो ये बजेट में से सो रुपए गए ना अगर सो रुपए बजेट में खर्च हुए यह है यह है यह है यह आपका यह लोग देखो अच्छी तरह देखो अच्छी तरह देखो इसको यह है तुम्हारी भागिदारी यह कम है इसको तुम्हें उठा के फेक देना चाहिए छे रुपए दस पैसे की भागिदारी है तुम लोगों की अन्याए है यह हर रोज तुम्हारे साथ अन्याए हो रहा है यह लो सो रुपए अच्छा अब सुनो अब सुनो राम बंदिर का आपने इन्यागरेशन देखा देखा सबने देखा मुझे बताओ उसमें आपको अधानी देखा देखा उसका चेरा देखा अमबानी का चेरा देखा अमिता बच्चन का देखा अश्वर राय का देखा खोली का देखा किसी किसान का देखा किसी मज़्दूर का देखा किसी गरीब का देखा हिंदुस्तान की राष्ट्रपती हिंदुस्तान की राष्ट्रपती आदिवासी है उसका आपने राम मंदिर में चेहरा देखा क्यों नहीं देखा क्यों नहीं देखा किसी डलित का आपने मंदिर में चेहरा देखा किसी पिछड़े का आपने मंदिर में चेहरा देखा तो फिर अब मैं आपको बताता हूँ आपने नरेंद्रमोधी का चेहरा देखा आप कहोगे नरेंद्रमोधी पिछड़े बर का आदमी है और मैं आपको बताता हूँ नरेंद्र मोदी जब पैदा हुए गुजरात में वो जनरल कास्ट के आदमी थे गुजरात में 2000 में उनकी जात गाची जात को OBC में डाला गया था नरेंद्र मोदी OBC नहीं है नरेंद्र मोदी जनरल कास्ट के है और नरेंद्र मोधी जनरल कास के गरीब लोगों की भी देख्बाल नहीं करते तो यह मैं आपसे कहना चाहता था मैं आपसे सिर्भी यह कह रहा हूँ आप अगर नहीं चगोगे अगर आप अपना हक नहीं लोगे भू के मर जाओगे आपके जो बच्चे हैं न पिए सडक पे लेटे हुए थे शराब पिए सडक पे लेटे हुए थे डिप्रेशन में है जानते हैं कि यह कुछ नहीं होने वाला यहां पे अब सुनो अब बात समझो रास्ता अपने मुझ से पूचा मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले एक ही सवाल आपको अपने आपसे पूचना है ठीक है सवाल क्या बताओ मुझे आज जब आप सुबह उटोगे चाहे आप किसान हो मजदूर हो बेरोजगार हो आपको अपने आपसे एक सवाल पूचना है और इस बात को आप गहरी तरीके से समझिए गराई से समझिए आपको सुबह उटके कहना है ये जो सोने की चिडिया है जिसको हम भारत माता कहते है पूरी दुनिया में इसको सोने की चिडिया कह जाता है इस सोने की चिडिया में से मुझे आज कितना सोना मिला वज़ यही सवाल है आप सुबह उटो आप किसान हो आप कहो कि मैंने बारत माता के लिए आज अपना कून पसीना दिया मेरी माता ने आज मुझे कितना पैसा दिया यही सवाल है और कुछ सवाल नहीं है अब बती आप समझाता हूँ आपको सबसे पहला काम गिंती का काम है सबसे पहले देश को बताना है गलित पिछडे आदिवासी इस देश में कितने हैं उसका तरीका जाती जनगरना है अब उसके बार मैं आपको रास्ता बता रहा हूँ मैं करांति कारी बात कर रहा हूँ इस टेश पे यह आपको हिंदुस्तान के टेलेविजयन पे नहीं दिखेगी क्योंकि टेलेविजयन अधानी का है पहला कदब होगा जाती जनगर्ना उसमें जनरल कास के कितने गरीब है बैकवर्ड कितने है गलित कितने है आदिवासी कितने है उसके बाद जाती जनगर्ना के साथ इकनोमिक आर्थिक सर्वे उसके बाद पता लगेगा कि पिछडों के पास इस देश का इतना धन है गरीब जनरल कास के पास इस देश का इतना धन है अमीर जेनरल कास के पास अरब पतियों के पास इतना धन है पिच्डों के पास दलितों के पास आदिवासियों के पास इतना धन है और जिस दिन वो ऐसे उपर लिख दिया जाएगा उस दिन सारे के सारे बबरशेट जग जाएंगे यह रास्ता है अब जब मैंने जाती चंगर्ना की बात की, गिंती की बात की, नरेंद्र मोधी जी स्टेज पर जाते हैं भाशन देते हैं ऐसे कहते हैं भाईयों और बहनों, भाईयों और बहनों, देश में सिरफ दो जात हैं, एक गरीब है और एक अमीर है देश में जात नहीं है अरे भाई अगर जात नहीं है तो तुम OBC कैसे बन गए जब जाती जन्गर्ना का समय आया तो नरेंद्र मोदी OBC शब्द को भूल गए जब पैसे का सवाल आया तो नरेंद्र मोदी OBC शब्द भूल गए पिछड़ा शब्द भूल गए कहते हैं दो ही जाते नोट बंदी की यह जो सब दुकान डारें को बरबाद कर दिया किसानों को मार दिया तब OBC थे GST लाए पिछड़ों को मार दिया तब OBC थे 14 लाग करोर रुपे उन्होंने अधानी जैसे लोगों का कर्जा माफ किया तब OBC थे मैंने जाती चंगर्ना की बात की सोने की चिडिया की बात की दन को बातने की बात की तो सिर्फ दो जात है नरेंद्र मोदी हो भी सिन्ही है आप ही बात समझे और मैं आपको बता रहा हूँ ये मीडिया वाले कुछ भी कर ले कोई भी कुछ कर ले इस तुफान को नहीं रोका जा सकता ये आज नहीं तो कल ति हत्तर परसेंट जग जाएगा वो आस्ते आस्ते जगेगा जब वो जगेगा जब उसको सची चोरी समझाएगी तब इस देश में करांती शुरू हो जाएगी तुफान आ जाएगा आकरी बात आपसे कहना चाहता हूँ आपका नाम क्या है रिशब क्या रिशब सिंग उपर आओ आओ रिशब सिंग को उपर लाओ अब मैं आपको हिंदुस्तान की राजनेती ये पूरा पूरा ड्रामा जो चल रहा है एक मिनट में समझाने जा रहा हूँ ये है रिशब सिंग अच्छे तरह देखो इसको ठीक है अब मान लो मैं रिशब सिंग हम सब रिशब सिंग का जेव काटन जाते हैं मान लो ये ये तु सेक्राटी वाले हैं मान लो यहाँ पे लोगों ने मन बना लिया इसकी जेव काटनी है पहला काम क्या करेंगे पहला काम केंगे रिश्प उदर देख, उदर देख, वो देख पाकिस्तान, उदर देख, उदर देख, वो देख कमिता बच्चन, उदर देखो, वो देख अश्वरिया राय, उदर देख, वो देख क्रिकेट, पहला काम ये है, फिर रिश्प सिंग उदर देखेगा, उदर वो जो यह कर रहा है उसका नाम मोदी और तीसरा यहां पे एक बंदा खड़ा रहेगा भाईयाई मुझे एक डंडा देना देखो और यह तीसरा यहां पे एक पीछे होगा एक पीछे होगा वो अधानी एक मोदी कहेगा इतर उदर देखो और यह तीसरा यहां पे डंडा लिय खड़ा होगा ऐसे ऐसे डंडा लिए कड़ा होगा अगर किसी ने उल्टी सीरी बात की तो डंडा अमिच्षा एटी CPI, Income Tax, Police ये सब मैं काशी मंदर गया बात समझो आप मैं काशी मंदर गया मैं शिब को मानता हूँ मैं काशी मंदर गया वहाँ पे पुलीस वालों ने क्या किया वहाँ पे पुलीस वालों ने क्या किया सारे मोबाइल फोन हटा दिये सारे मोबाइल फोन हटा दिये एक मोबाइल फोन अंदर नहीं आने दिया क्यों क्यों कि वो नहीं चाहते कि राहुल गांदी की शिव मंदिर के अंदर फोटो दिख जाए उसके बाद वारा नसी में सारा सेलफोन का जो नेटवर्क है उसको डाउन कर दिया लोग मतलब वीडियो ले रहे हैं वो वीडियो ना फिलाईए आप देख ले ना यह जो मैंने भाश yarn ना मीडिया में नी देखेगा दिख नहीं सकता ईरो थी सोशल मेडिया में ठेज़द अब मेरा मेरा मsome दखने खने है मेराकर अब अम्रीका से कंट्रॉल तीहतर परसेंट को हिंदुस्तान की सोने की चिडिया का धन दिलवाने का है धन्यवाद और धन्यवाद पॉब जी नमसकार नफ्रत के बाजार में महपत की दिकान खोलो